नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। एक बार फिर से मैं कृष्ण सहरावत आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel post info and fun पे। तो दोस्तों, मेरे पास बहुत सारे जो भी एम्प्लॉयज़ हैं उनके यहाँ पे मैसेज आ रहे हैं, मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट्स आ रहे हैं कि आप एक बार Finacle में ये बताइए कि अगर Customer का जो ATM कार्ड होता है, अगर वो उसका पिन भूल जाता है तो कैसे उस पिन को मंगा सकते हैं हम लोग, कैसे उसको जनरेट करेंगे, वो कैसे Customer को मिलेगा, कहाँ पे वो पिन आएगा, कैसे आएगा। तो ये सारी डिटेल दोस्तों मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो में बने रहिए मेरे साथ और चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। दोस्तों, Customer अगर पिन भूल गया है अपने ATM का तो आपने Finacle में उसको ATM PIN request करना है। तो आपका मेन्यू रहेगा CCMM। ये वही मेन्यू है जिसमें आप जो है ATM को इशू करते हैं। तो आपको मेन्यू शॉर्टकट में CCMM type कर लेना है। Customer कार्ड जो मेंटेनेंस मेन्यू है तो CCMM आप यहाँ पे टाइप करेंगे। फंक्शन में आपको यहाँ पे देखिए ऐड की बजाय आपने इस बार मॉडिफाई सेलेक्ट करना है, कि आपने जो है ATM तो पहले ही इशू कर रखा है। और CIF ID आप जो है वो CIF ID type करेंगे जो सेविंग्स के अकाउंट के साथ लिंक है, जिस CIF ID से ATM कार्ड को इशू किया गया था। उसके बाद कार्ड नंबर के सामने सर्चर रहेगा, आप उस सर्चर पे क्लिक करेंगे तो क्लिक करते ही देखिए कार्ड नंबर आपके सामने आएगा, CIF ID आएगी, CIF का नाम और कार्ड का स्टेटस आएगा। तो ये जो ब्लू कलर में कार्ड नंबर दिया हुआ है आप इस पर क्लिक कर देंगे। तो जैसे ही क्लिक करेंगे ये कार्ड नंबर आपका यहाँ पे ऑटोमेटिक आ जाएगा। आपने यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है। उसके बाद गो के बटन पे डायरेक्ट क्लिक कर देना है। जैसे ही गो के बटन पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए ये वाली स्क्रीन आपके सामने आ जाएगी। यहाँ पे आपको डायरेक्ट एक्शन में जाना है और कुछ भी यहाँ पे आपने सेलेक्ट नहीं करना है। एक्शन में जाके जहाँ पे NA लिखा है वहाँ पे ATM PIN request का ऑप्शन आएगा, आपने उसको जो है क्लिक कर देना है, ATM PIN request. तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद एक बार आप जो है वैलिडेट कर देंगे। तो जैसे ही आप यहाँ पे वैलिडेट कर देंगे तो ऊपर जो आपकी जो ब्लू कलर की लाइन दिख रही होगी उसमें एक्शन में अभी NA लिखा है, लेकिन जैसे ही वैलिडेट करेंगे तो एक्शन में APN करके आएगा। APN का मतलब है ATM PIN request, new request जो आपकी आएगी। तो उसके बाद आपको यहाँ पे सबमिट के बटन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप यहाँ सबमिट के बटन पे क्लिक कर देंगे तो रिकॉर्ड मॉडिफाइड सक्सेसफुली का मैसेज आ जाएगा। CIF ID को आप यहाँ पे कॉपी कर सकते हैं और उसके बाद आपने सुपरवाइज़र की आईडी में जाना है, सेम मेन्यू CCMM में, और वेरीफाई सेलेक्ट कर लेना है। वहाँ पे वही CIF ID आपने टाइप करनी है और कार्ड नंबर को फिर से आपने सर्चर में जाके सर्च करना है और यहाँ पे क्लिक कर लेना है। और उसके बाद गो के बटन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपने जो है वही स्क्रीन आपके सामने आ जाएगी जहाँ पे आपने ATM PIN request select करा था। आप डायरेक्ट उसको जो है सबमिट कर देंगे। रिकॉर्ड वेरीफाइड सक्सेसफुली का मैसेज आ जाएगा। तो जैसे ये मैसेज आएगा ये रिक्वेस्ट जो है जो हमारा ATM यूनिट है उसके पास चली जाएगी।
वेरिफिकेशन होने के बाद लगभग एक महीने के अंदर देखिए ऐसा आपके ऑफिस में लेटर आएगा, इसके साथ में ATM का पिन भी आएगा Customer का। तो तो ये जो लेटर है ये नेशनल ATM यूनिट बेंगलुरु की तरफ से आएगा। किसके नाम से आएगा? टू पोस्ट मास्टर, यानी कि जिस ऑफिस से आपने रिक्वेस्ट करी है उस ऑफिस के पोस्ट मास्टर के नाम से ये लेटर आएगा। और उसमें देखिए Customer का कार्ड नंबर, सीआईएफ का नंबर, किट नंबर, वो सारी डिटेल्स आ जाएंगी। और इसी के साथ में दोस्तों ATM का जो पिन रहेगा वो भी एक अलग से एनवलप रहेगा। देखिए इस प्रकार का एनवलप रहेगा, इसमें Customer का वो जो है पिन आपके ऑफिस में आ जाएगा। आपने ये एज इट इज़ दोस्तों ये Customer को हैंड ओवर कर देना है। उसकी जो सीआईएफ आईडी में फ़ोन नंबर रहेगा उस पर फ़ोन पे आपने जो है कांटेक्ट करना है और उसको बुला के ये हैंड ओवर कर देना है। और जो आपके पास एक्नॉलेजमेंट रहेगी, जो भी रजिस्टर आपने मेंटेन कर रखा है उसमें उसका जो है सिग्नेचर ले लेना है। और न्यू पिन रिक्वेस्ट के जो चार्जेस हैं फिफ्टी नाइन रुपीज़, वो आपने जो है सैप से उसको क्रेडिट कर देना है एफ डैश जीरो टू से या कोई भी किसी भी तरीके से, जिसकी वीडियोस मैंने पहले ही डाल रखी हैं। वो वीडियोस भी दोस्तों जो प्लेलिस्ट बनी है मेरी ATM से रिलेटेड उसमें आपको मिल जाएगी, आप वहां से प्रोसीजर देख सकते हैं कैसे उनको सैप में क्रेडिट करेंगे। तो इस प्रकार से दोस्तों आप Customer का अगर पिन भूल गए हैं तो वो पिन को जो है आप मंगा सकते हैं। तो चलिए, उम्मीद है वीडियो में आपको मज़ा आया होगा, वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। वीडियो अगर पसंद आई हो तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।